हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं संजीर ब्लॉग और मैं हूं संजीर आलम। उम्मीद करता हूं आप लोग खैरियत से होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कतर में कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के लिए कैसे अप्लाई करेंगे। तो उसके लिए हमने वीडियो बना रखा है। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो आई बटन में आपको ऊपर लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे जा कर के वो वीडियो देख सकते हैं। पहले वीडियो आपको देखें, देखिए और डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से भी जा कर के आप वीडियो देख सकते हैं कैसे अप्लाई करें। उससे पहले आपको ये वीडियो देखना ज़रूरी होगा क्योंकि आपको अकाउंट भी उसमें एक बनाना पड़ता है। क्या आपके पास अकाउंट बनाया होगा आपने तो अप्लाई कर सकते हैं, नहीं बनाया होगा तो ये वीडियो आपको पूरा देखना चाहिए। अकाउंट कैसे बनाते हैं स्टेप बाय स्टेप हम बताएंगे। तो आपको अकाउंट बनाने के लिए क्या-क्या चाहिए वो बताएंगे और ये अकाउंट बनाने से आपको क्या-क्या बेनिफिट होगा वो लास्ट में बताऊंगा, क्योंकि इम्पोर्टेंट है वो। क्योंकि आपने अकाउंट बनाया तो उसके लिए बहुत सारे फ़ायदे हैं। आपके पास एक प्रूफ हो जाता है, आप कतर में काम कर रहे हो, आपको कोई कंप्लेन करना हो तो उस अकाउंट के थ्रू जो आप यहाँ पे एक एप्लीकेशन है आमिरनी, इसके थ्रू आप अप्लाई कर सकते हो। तो इसी अकाउंट से आप लॉगिन अमीरनी में भी कर सकते हो। तो उसके लिए पूरा ये वीडियो आपको देखना होगा। तो उसके लिए आपको सबसे पहले क्या-क्या चाहिए तो बता दूं आपको। एक नंबर एक पे आपको आईडी, आईडी, उसके बाद मोबाइल नंबर। मोबाइल नंबर आपके पास वो होना चाहिए जो आपने आईडी से लिया हो, वो मोबाइल नंबर होना चाहिए। दूसरे के आईडी का मोबाइल नंबर आप चला रहे हो तो उस पर मैसेज नहीं आएगा, वो एक्टिवेट नहीं हो पाएगा, उसके लिए आपको कॉल करना होगा। तो इसके लिए आपको अपने आईडी से लिया हुआ मोबाइल नंबर होना चाहिए। उस पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी डालने के, के बाद कंटिन्यू करना होगा। उसके बाद आपके पास एक ईमेल आईडी होना चाहिए। उसके बाद आप जहाँ पर रह रहे हो उसका जो बाहर आप देखते हो ग्रीन प्लेट लगा रहता है, वो तीनों होना चाहिए। घर का नंबर, जोन नंबर और रोड नंबर, ये तीनों आपके पास होना चाहिए। आप ये सब लेके बैठो, अभी आते हैं स्क्रीन पर। और दोस्तों अभी हम स्क्रीन पर आ चुके हैं। आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक देना दिया है, उस लिंक पे आप क्लिक करके आपको डायरेक्ट उस पेज पे आ जाएंगे जिस पेज पे हम जाएंगे। एन ए एस इतना टाइप करने के बाद आप सीधा ऐसे पेज पे आ जाएंगे। आप ऐसे पेज पे आने के बाद आपको क्या करना है, रजिस्टर पे क्लिक करना है। आपको रजिस्टर पे क्लिक करते हैं।
जैसे रजिस्टर पर क्लिक करेंगे तो आपके पास ऐसा इंटरफेस खुल के आएगा। तो आपको चार चीज़ें यहाँ पे दिखाया जा रहा है, चार स्टेप है। पहला अकाउंट टाइप है, आप कौन से कैटेगरी में आते हो। आप काम करने के लिए आए हो तो कतर सिटीजन्स एंड रेसिडेंस में आता है। अगर आप घूमने के लिए आए तो आप विजिटर में आते हो तो आपको कैटेगरी चूज़ करना है। उसके बाद आता है आपका पर्सनल इन्फॉर्मेशन, उस पर डालना होगा। उसके बाद आपको एक पासवर्ड भी बनाना होगा जो आप नेक्स्ट टाइम यूज़ करोगे उसके लिए। उसके बाद आपको कंप्लीट हो जाएगा। तो हम सबसे पहले इस पर क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद ऊपर वाले पे आप देख सकते हो ऐसा इंटरफेस खुल के आया। तो हम तो यहाँ पे आप देख रहे हो ये जो लाल निशान में लिख रहा है, जो आप लाल निशान में यहाँ देख रहे हो लिख रहा है ये लाल निशान में, आपके पास वही मोबाइल नंबर आपको डालना होगा जो आपने अपने आईडी से लिया है। वही मोबाइल नंबर डाले, दूसरा मोबाइल नंबर ना डाले। यहाँ पे आईडी नंबर डालेंगे, उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर डालेंगे। मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ पे हम कैप्चा डाल दे, ये कैप्चा है, पूछ रहा है क्या आप रोबोट हो, तो हम रोबोट नहीं है तो इस पर नो कर देंगे, टिक लगा देंगे ताकि वो नो हो जाएगा। उसके बाद जो नेक्स्ट पेज खुल के आता है हम वहाँ पे आते हैं। तो जैसे हमने कंटिन्यू किया तो मोबाइल नंबर आईडी नंबर डालने के बाद तो आपके मोबाइल पे एक मैसेज आया होगा, वो ओटीपी है जो लाल निशान दिख रहा है इसके अंदर डालना है। इसके अंदर डालने के बाद कंटिन्यू करना है। तो हम ओटीपी डाल करके कंटिन्यू करके दूसरे पेज पे आते हैं। देख सकते हैं नंबर दो पे आ चुके हैं। दो, दो नंबर पे सबसे पहले आप कौन से देश के हो तो वहाँ पे चूज़ करना है, आप कौन से देश के हो, नेक्स्ट इंडिया के हो, पाकिस्तान के, बांग्लादेश के हो, श्रीलंका, कौन से देश के हो, वहाँ पे अपना देश सर्च करना है टिक पे करके। उसके बाद आपको नीचे आते हैं तो आपको अरबी में नाम भरना है तो आप यहाँ अरबी में भर सकते हो, नहीं तो आप इंग्लिश में भर सकते हो। उसके लिए नीचे आते हैं तो सबसे पहले आपको फर्स्ट नेम लिख देना है, आपका जो भी नाम हो। उसके बाद नीचे लिख देना है लास्ट नेम, मिडिल नेम नहीं भी लिखोगे तो भी चलेगा। उसके बाद आप लाल निशान में देख रहे हैं डेट ऑफ बर्थ है। उसके बाद आपको आपका एड्रेस भर देना है, आपका बिल्डिंग नंबर कितना ऊपर, उसके बाद जून नंबर, उसके बाद स्टेट नंबर भर देना है। उसके आपने स्क्रॉल डाउन किया, नीचे आए तो आपको ईमेल आईडी डालना ज़रूरी है क्योंकि स्टार लग गया, आपको ईमेल आईडी डालना है ज़रूरी है। दो बार डालना है, ऊपर डालना है सेम ईमेल आईडी, नीचे डालना है। ईमेल आईडी डालने के बाद हम आ जाएंगे तीसरे नंबर पे। तो अब आ चुके हम तीसरे नंबर पे। यहाँ पे हमें पास बनाना है, पासवर्ड क्रिएट करना है। तो आपको यहाँ पे कम से कम छः अंक का पासवर्ड बनाना है, वो भी तीन तरीके, तीन चीज़ इसके अंदर शामिल है। एक तो नंबर डालना पड़ेगा, उसके बाद आपको लेटर भी डालना पड़ेगा, जो स्मॉल लेटर होता है वो एक कैपिटल भी डालना पड़ेगा। उसके बाद में एक स्पेशल जो कैरेक्टर होता है स्टार है ऐसे बेस भी आपको एक डालना होगा। उसके बाद आप कंटिन्यू करते हैं। कंटिन्यू करने के बाद आपका अकाउंट बन के रेडी हो चुका है। तो लास्ट पेज पे हम आ चुके हैं। आपका जो यूज़र नेम होगा वो आपका आईडी होगा, पासवर्ड हमने जो बनाया, आपने जो बनाया होगा वो पासवर्ड आपका होगा। आप कभी भी लॉगिन कर सकते हैं। तो दोस्तों फाइनली आपका अकाउंट बन के रेडी हो चुका होगा। हमने तो बना के रेडी कर दिया, आप भी ऐसे बना सकते हैं। तो इसके फ़ायदे हैं वो आपको बता दूं, इसके फ़ायदे क्या है। आप एक एप्लीकेशन अमेरनी है उस पर भी आप लॉगिन कर सकते हो। लॉगिन आपका कोई कंप्लेन है या कोई शिकायत करना चाहते हो तो उस एप्लीकेशन के थ्रू जा कर के आप डायरेक्ट शिकायत कर सकते हो, जाने की ज़रूरत भी नहीं है। इस एप्लीकेशन के थ्रू शिकायत कर सकते हो। तो वैक्सीन लेने के लिए अप्लाई कर सकते हो। यही थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो अभी के अभी वीडियो को लाइक कर दे और कमेंट करके बता सकते हैं कैसा लगा आपको वीडियो, और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दे ताकि वो लोग भी अकाउंट बना करके वैक्सीन लगवाने के लिए रेडी हो जाए। और ये वैक्सीन लगाने के जो फ़ायदे हैं, आने वाले वक्त में आप अगर वैक्सीन लगवा के जाते हो तो हो सफ़र मुल्क जाते मुल्क से आते हो तो हो सकता है आपको क्वारंटीन न करना पड़े, क्योंकि ये क्वारंटीन का जो रूल है ये ख़त्म अभी नहीं होने वाला है। हो सकता है लास्ट ये साल लास्ट तक ख़त्म हो जाए, क्योंकि अभी नहीं है ख़त्म होने वाला ये रूल हो, क्योंकि आप लोगों को वैक्सीन लगवा लेना चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे। Thank you for watching.